Hello student, welcome to BrainChild IAS Academy. Israel ने यह साफ कर दिया है कि वह युद्ध विराम पर युद्ध विराम के प्रस्ताव को स्वीकार नहीं करेगा। आपको बता दें कि अमेरिका, फ्रांस व अन्य सहयोगी देशों ने 21 दिन के तत्काल युद्ध विराम के प्रस्ताव को इजरायल के सामने रखा था और इजरायल ने इस प्रस्ताव को सीधे तौर पर खारिज कर दिया है। इतना नहीं, इतना ही नहीं, इजरायली प्रधानमंत्री benjaminnetanyahu ने सेना को पूरी ताकत से हमला करने का आदेश दिया है। यानी जो अमेरिका, फ्रांस और जो दूसरे सहयोगी देश थे इजराइल के, जो ये प्रयास कर रहे थे कि 21 दिनों के लिए तत्काल युद्ध विराम हो और इजराइल और hamas के बीच में जो युद्ध चल रहा था, है ना, उस पर रोक लगे, है ना। गाजा पट्टी में इजराइल ने युद्ध की घोषणा की थी और बड़े पैमाने पर वहाँ पे बहुत ही बड़े पैमाने पर तबाही मचाई थी। तो अमेरिका और फ्रांस और दूसरे जो देश थे वो इस कोशिश में थे कि इस युद्ध पर 21 दिन के लिए तत्काल युद्ध विराम हो, परंतु इजराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने इसे अस्वीकार कर दिया है और साथ ही साथ अपने सैनिकों को पूरी ताकत के साथ युद्ध करने का आदेश दिया है। साथ ही साथ जो अमेरिकी जो इजरायली जो सैन्य अध्यक्ष हैं हर्जई हालेवी, उन्होंने कहा है कि lebnan के साथ इनका जो ज़मीनी हमला है वो ये ज़मीनी हमले की तैयारी कर रहे हैं। यानी आपको बता दें कि lebnan में एक लड़ाकू जो ग्रुप है, आतंकवादी ग्रुप है, उसे hezbollah कहा जाता है, जिसे ईरान का सपोर्ट है। और hezbollah जो है वो lebnan के बॉर्डर के माध्यम से, यानी lebnan के बॉर्डर पर इजराइल पर हमला करता रहता है। तो इजराइल के जो सैन्य अध्यक्ष हैं हर्जई हालेवी, उन्होंने कहा है कि lebnan के खिलाफ जो ज़मीनी हमला है उसकी वो तैयारी कर रहे हैं और जल्द ही lebnan पर ज़मीनी हमला स्टार्ट हो सकता है। आपको बता दें कि हवाई हमले से अभी तक कई सारे hezbollah के जो लीडर्स हैं उनको मारा गया है, जिसमें से एक hezbollah वायुसेना का कमांडर मोहम्मद सरूर भी शामिल है। तो ये अब तक का अपडेट है इजराइल और hamas के बीच जो युद्ध चल रहा था उससे रिलेटेड। Thank you.